दोस्तो ने वीडियो के साथ आगे आपके पास गैज आज के इस वीडियो में बात करने बाले हैं Realme के upcoming features phone के बारे में दोस्तो बहुत जल्द Realme Dijo की branding के साथ दो keypad phone launch करने जा रही है Dijo star 300, Dijo star 500 दोस्तो अभी हाले में Realme ने Dijo नाम से sub brand announce किया था और इस sub brand के अनरगर Realme के धेर सारे product launch किया जाएंगे चाहे Realme Watch हो, TWS हो या फिर Realme के features phone हो यह सभी या जिर सभी इसी brand के अंदर launch किया जाएंगे आज की इस वीडियो में दोस्तो Dijo star 300 and Dijo star 500 इन दोनों भी keypad phone के बारे में बात करने बाले हैं तो गाईज अगर आप इस phone के बारे में जानना चाहते हैं तो वीडियो के साथ अंतर तक बने रहीएगा और दोस्तो वीडियो अगर पसंद आजा है तो like जरू कर दीजिएगा साथी चैनल पर पहली बारा है तो चैनल को सब्सकाइब कर बैल आपन दबाके all trick कर देजिये गाई ताकि मेरे वीडियो के सभी के सभी notification सबसे पहले आपको बिले तो गाईज चलिए स्टार्ट करते बात करते सबसे पहले इन दोनों वी phone के design and build के बारे में तो सबसे पहले बात कर लेते हैं देज़ो अस्टार 300 दोस्तों देजो अस्टार 300 को ब्लाक ब्लूय ग्रीmiyor ऐज misman किया जाएंगे तीन कलर ऑप् environments के impact यह देख नहीं graduate studentsribut दिखने में ये Dejo Star 300 से थोड़ा ज्यादा प्रिमियम लगता है अबराल देखा जाए तो दोनों भी फॉन डिजाइन और लुक्स वाइज अच्छे हैं डिस्पले के बारे में बात करें तो Dejo Star 300 में 1.7 इंच का QQVGA डिस्पले देखने को मिलेगा और Dejo Star 500 के बारे में बात करें तो इसमें 2.8 इंच का डिस्पले देखने को मिलेगा थोड़ा बराद डिस्पले इसमें देखने को मिलेगा इसमें QVGA डिस्पले देखने को मिलेगा कैमरे के बारे में बात करें तो दोनों भी फॉन में कैमरा दिया गया है वियर साइड कैमरा दिया गया है साथ में फ्लेश लाइट भी है कितने MP का सेंसर है इसकी जानकारी निगल के नहीं है लेकिन थोड़े बहुत लिक्स की अकॉर्डिंग का जा रहे कि देजोस्टार 300 में 0.08 MP का कैमरा मिलेगा और देजोस्टार 500 में 0.3 MP का कैमरा मिलेगा बैटरी के बारें बात करें तो देजोस्टार 300 में बड़ी बैटरी देखने को मिलेगी तो थोड़ी छोड़ी बैटरी होगी देजोस्टार 300 से मल्टिमीडिया के बारें बात करें तो दोनों भी फ़ण में एफेम रेडियो और ंक 3 player का sport मिलेगा और RAM और storage के बारें बात करें तो दोनों भी फ़ण में 32 MB का RAM और storage देखने को मिलेगा और साथी दोस्तों दोनों भी फॉन में dual macro sim plus 1 memory card build कर सकते हो और इस फॉन में दोस्तों अब टू 64GB का memory expand कर सकते हो तो गाई ये थे इन दोनों भी फॉन के सभी के सभी specifications बात करते दोस्तों इन दोनों भी फॉन के price के बारे में तो देखते हैं दोस्तों किस price segment पे launch किया जाता है और launch date के बारे में बात करें तो अभी तक इसकी कोई जानकारी निकल के नहीं आई है मैं भी अगले महिने तक में ये phone launch किया जाए तो देखते हैं दोस्तों क्या होता है